आता है, बिल बनाना मैं नहीं सिखाऊंगा। अभी जो समस्या आ रही है करंट में, उस पर मैं सीधे जाता हूँ। व्यू डिटेल्स में गए, शिप इनवॉइस में हम जब भी जाते थे यहाँ पर हमको इनवॉइस डाउनलोड करने का ऑप्शन आता था, जो कि आज की डेट में नहीं आ रहा है। मैं इसकी जगह पर मैं आपको बता रहा हूँ ये अब कहाँ पर आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको ई साइन डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन आता है, इसमें आप क्लिक करिएगा। यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेंगे, ई साइन वेरिफिकेशन और ओटीपी वेरिफिकेशन। इन दोनों में से जिसमें भी आप यूज़ करते हो इसको, जैसे I provide my consent to use my KYC data for e signing e Mudra, submit में क्लिक किया। सबमिट में क्लिक करने के बाद ये ई साइन डॉक्यूमेंट करने का एक ऑप्शन होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, ई मुद्रा करके ये ऑप्शन होता है, यहाँ पर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, अपना यूजर नेम वगैरह बनाना पड़ेगा, पेन when से भी आप रजिस्टर कर सकते हो। एक ऑप्शन ये है, अगर आप इसको नहीं फॉलो करना चाहते हो तो सीधा सा ऑप्शन है कि आप इसको ओटीपी के थ्रू करो। ओटीपी के थ्रू कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ई साइन डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आया, ओटीपी वेरिफिकेशन में हम जाते हैं तो नॉर्मली जैसा आपके mobile number, registered mobile number और ईमेल आईडी पे ओटीपी आता है, वैसे ही ये ओटीपी आएगा। तो इसमें मैं ओटीपी डालता हूँ। सो यहाँ पर मैंने अभी ओटीपी वेरीफाई किया और अब यहाँ पर मेरे को डाउनलोड इनवॉइस का ऑप्शन आने लग गया है। देखिए अब ये इनवॉइस मैं यहाँ से डाउनलोड करके यूज़ करके देख सकता हूँ। देखिए इनवॉइस मेरी बनने लग गई है। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस तरीके से आप इसका रिजोल्यूशन कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, आप कमेंट्स छोड़िए, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका अपना channel Sweet Chimes.